हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग जीएस टेस्ट को डिस्कस करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आप लोगों ने पेपर बनाया होगा और अभी हम लोग उसके सारे सॉल्यूशन पे चर्चा करेंगे। जैसा कि आप लोगों ने पिछला भी देखा, एक दो test one, test two, test three, तो उसी के सीक्वेंस में ये टेस्ट फोर है जो COMBINED TEST है। तो अब हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जीएस का, क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन है कि भारत की संचित निधि से धन निकालने के लिए निम्नलिखित में से किसका अनुमोदन अनिवार्य है? The approval of which of the following is mandatory for the withdrawal of fund from the Consolidated Fund of India. तो सबसे पहले इसमें जो कीवर्ड है संचित निधि, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, ये संविधान के आर्टिकल 266 में इसका प्रावधान किया गया है। और कंसोलिडेटेड फंड वो फंड होता है जिसमें भारत सरकार की सभी प्राप्तियां, चाहे वो प्रत्यक्ष कर से हो या अप्रत्यक्ष कर से हो या कर के रूप में हो, जिस भी रूप में हो, सभी इस पर इसी में डाली जाती है और यहीं से सरकार अपने समस्त खर्चों को भी पूरा करती है। तो ये जो संचित निधि है, इस पर किसका नियंत्रण होता है? खर्चे तो सरकार करती है, लेकिन इस संचित निधि पर पूरे सदन का, पूरा जो हमारी भारत की संसद है उसका नियंत्रण होता है। इसके, इससे खर्च करने के लिए सरकार को पहले संसद में अपना पूरा प्रस्ताव रखना पड़ता है। जब संसद पास कर देती है तभी वो सरकार इससे खर्च कर सकती है। तो इसका आंसर हो जाएगा आंसर बी। अब इसी बात पे थोड़ा सा और देखें हम लोग कि ये जो कंसोलिडेटेड फंड है जिसको हम लोग संचित निधि कहते हैं, और एक और फंड है जिसको हम लोग कहते हैं आकस्मिक निधि, इस दोनों में अंतर ये है कि संचित निधि से खर्च करने के लिए सरकार को पहले संसद से अनुमति लेनी पड़ती है, मतलब खर्च के पहले अनुमति लेनी पड़ेगी। लेकिन ये जो आकस्मिक निधि है जिसको हम कंटीजेंसी फंड कहते हैं, तो ये सरकार के पास 500 करोड़ का एक फंड होता है जिसे सरकार जब आकस्मिक स्थिति में, जब कोई ऐसी स्थिति आ जाए कि सरकार को तुरंत खर्च करना है तो वहां से खर्च कर सकती है, और खर्च करने के बाद जाके सरकार क्या करेगी, तो संसद से अनुमति लेगी। तो उम्मीद है आप लोग समझ में आ गया होगा, संचित निधि, आकस्मिक निधि और संचित निधि पे किसका नियंत्रण होता है, तो भारत की संसद का। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 को डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन नंबर 27। ये क्वेश्चन है कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? Montagu Chelmsford proposal related to which of the following reforms? तो इसमें ऑप्शन है सामाजिक सुधार, संवैधानिक सुधार, पुलिस प्रशासन में सुधार, या इनमें से कोई नहीं।
तो एक्चुअली ये जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव है, ये आप देखेंगे तो ये आया था 1919 में, जिस समय भारत पर अंग्रेजों का शासन था, उसी समय इन लोगों ने जो कानून बनाए थे, संविधान में जो भी परिवर्तन किए थे, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर जो 1947 तक का जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम था, उसी के तहत आता है 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, जिसको भारत सरकार अधिनियम भी कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आंसर बी, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स। अब हम लोग चर्चा करेंगे क्वेश्चन नंबर 28। ये क्वेश्चन है कि 1355 में लिखी गई पुस्तक रिहला, जिसे किसने लिखा था? इब्न बतूता, ये है क्या? क्या है इससे तात्पर्य है ये किस प्रकार का पुस्तक? क्या ये आत्मकथा है, ऑटोबायोग्राफी? क्या ये आर्थिक ग्रंथ है, इकोनॉमिक टेक्स्ट है? या ये इसमें दिल्ली सल्तनत का विवरण है, डिटेल्स ऑफ द दिल्ली सल्तनत है, इसमें तो कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन में एक कंफ्यूजन हो सकता है कि ये जो पहले इब्न बतूता को समझिए कि इब्न बतूता था कौन। तो इब्न बतूता आप देखें तो इब्न बतूता एक यात्री था जो अफ्रीका से आया था भारत। अफ्रीका में ये जो इलाका है हमारा, ये है मोरक्को, यहीं का यात्री था और यहां से कहां पहुंचा था? भारत। तो ये एक्चुअली ये उसकी आत्मकथा है जो यात्रा वृत्तांत के रूप में है, और ये भी सही है कि इससे दिल्ली सल्तनत का विवरण मिलता है, लेकिन ये सिर्फ दिल्ली सल्तनत का विवरण नहीं देता है, बल्कि ये उसके संपूर्ण यात्रा का एक विवरण है। तो इसका आंसर हो जाएगा आत्मकथा। यदि यहीं पर होता यात्रा वृत्तांत तो ज्यादा सही ऑप्शन कौन होता? यात्रा वृत्तांत या ट्रेवलॉग जिसको हम लोग कहते हैं। तो 28 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ए, ऑटोबायोग्राफी या आत्मकथा। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 29 के तरफ। 29 नंबर क्वेश्चन है जो भारत के फिजिकल, अ, जो मैप है उससे संबंधित है कि ये जो वेलिकोंडा समूह है, वेलिकोंडा समूह निम्नलिखित पहाड़ियों में किसका संरचनात्मक हिस्सा है? Velikonda group is the structural part of which of the following hills. तो जैसा कि आप देखें इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन ए पश्चिमी घाट, ऑप्शन बी ईस्टर्न घाट, पूर्वी घाट, ऑप्शन सी नीलगिरी की पहाड़ियां और ऑप्शन डी अरावली की पहाड़ियां। तो ये जो वेलिकोंडा समूह है ये एक्चुअली ये है ईस्टर्न घाट का पार्ट जो आंध्र प्रदेश के गोदावरी नदी के रीजन में पड़ता है। और इस ईस्टर्न घाट में जो वेलिकोंडा समूह की पहाड़ियां हैं इसकी सबसे ऊंची चोटी है आर्मागोंडा, जो 1650 मीटर की ऊंचाई तक अवस्थित है। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30।
Again this question is also from geography, ये भी प्रश्न भूगोल से है। इसमें पूछा गया है ज्वालामुखी और उससे संबंधित देश। चार ज्वालामुखी दिए गए हैं, कोटोपैक्सी, माउंट एटना, मोना लोआ और माउंट पोपा। तो जैसा कि आप मैप में देखें, यहाँ पे दिया हुआ है मैप, कोटोपैक्सी दिया हुआ है इक्वाडोर में। जैसा कि आप जानते हैं इक्वाडोर एक साउथ अमेरिकन कंट्री है, तो ये है आपका इक्वाडोर और यहाँ पे है कोटोपैक्सी। तो दिस इज ट्रू, ये सही है। कोटोपैक्सी कहाँ पर है? इक्वाडोर में। दूसरा है माउंट एटना, इटली। तो ये देखें इटली कहाँ पर है, तो इटली आपका यूरोप में है, ये है इटली, और इसी इटली में है आपका माउंट एटना, तो ये भी सही है। अब है मोना लोआ हवाईयन आई द्वीप, हवाईयन द्वीप। ये जो हवाई द्वीप है ये यूएस का पार्ट है, ये आपको यहां पर पड़ता है, तो यहां भी आपको क्या है मोना लोआ, ये भी सही है। माउंट पोपा, माउंट पोपा का आंसर इसमें दिया जो मैचिंग देश कंट्री दिया है वो है केनिया, लेकिन वास्तव में माउंट पोपा केनिया में नहीं है, बल्कि ये जो है आपको एक, ये आपको एशिया में जो म्यांमार कंट्री है उसमें पड़ता है माउंट पोपा। और ये माउंट पोपा आप देखेंगे तो ये कहां पर है, तो ये आपको ये देख रहे हैं, ये है आपका माउंट पोपा। हालांकि इसमें बहुत पहले मतलब ईसा के पूर्व में जाकर के इस पे विस्फोट हुआ था, लेकिन फिर भी ये जो है वहां पे एक आपको एक इंपॉर्टेंट ज्वालामुखी है जो आपका कहां पर है, तो म्यांमार में है, जिसको पहले हम लोग वर्मा के नाम से जानते थे। नाउ क्वेश्चन नंबर 31, 31 नंबर क्वेश्चन कि भारत के किस बंदरगाह को रसायन बंदरगाह कहा जाता है? Which port of India is called the chemical port? रसायन बंदरगाह। अब रसायन बंदरगाह कहने से तात्पर्य क्या है? तो रसायन बंदरगाह मतलब यह है कि कौन सा ऐसा बंदरगाह है जहां से रसायन का सबसे ज्यादा निर्यात होता है। तो आंसर है इसका बी, दाहेज। ये कहां पर है? गुजरात पे। तो ये आप देखें, ये जो है ये है आपका दाहेज जो गुजरात में है, भरूच के पास है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा 31 का आंसर बी। चलिए आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 32, भारत रत्न। भारत रत्न से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? Which of the following statements related to Bharat Ratna is false? जैसा कि आप जानते हैं भारत रत्न भारत में नागरिक क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे सबसे बड़ा पुरस्कार है। तो इसमें आप जानते हैं कि क्या क्या ऑप्शन है, चलिए देखिए विचार करते हैं इस पे। पहला ऑप्शन है कि एक वर्ष में अधिकतम 3 व्यक्तियों को ही भारत रत्न दिया जा सकता है, बिल्कुल सही बात है। तो इसमें आप जैसे देखिए वर्तमान में भी 3 लोगों को दिया गया है भारत रत्न अवार्ड। बी है इस पुरस्कार में कोई मौद्रिक अनुदान नहीं दिया जाता है, बिल्कुल सही बात है। यह जो पुरस्कार है ये इनफैक्ट इसमें कोई मौद्रिक या इसमें कोई मॉनेटरी ग्रांट्स नहीं होता है। सी, संगीत के क्षेत्र में अब तक 4 व्यक्तियों को भारत रत्न दिया गया है।
और डी, तीन विदेशी व्यक्तियों को यह अवार्ड मिल चुका है। तो ये जो दोनों ऑप्शन है सी और डी, इस पे थोड़ा विचार करने की आवश्यकता है कि चूंकि संगीत के क्षेत्र में अगर हम बात करें तो संगीत के क्षेत्र में छह लोगों को पुरस्कार मिल चुका है, जिसमें सत्यजीत रे हैं, बिस्मिल्लाह खान हैं, भीमसेन जोशी हैं, लता मंगेशकर हैं, रविशंकर हैं और एम सुब्बलक्ष्मी हैं। अब इसमें एक जगह का डाउट हो सकता है कि ये जो सत्यजीत रे हैं, इनकी जो पर्सनालिटी थी ये वर्सटाइल थी, बेसिकली ये फिल्म मेकर थे, लेकिन इन्होंने बहुत फिल्मों में म्यूजिक भी दिया है, तो इनको हम उसमें रख भी सकते हैं, नहीं भी रख सकते। इनको ना भी रखें तो ये तो तय है कि संगीत के क्षेत्र में अभी तक चार नहीं बल्कि पांच व्यक्तियों को भारत रत्न दिया जा चुका है। जहां तक सवाल है तीन विदेशी व्यक्तियों का ऑप्शन डी, तो इसमें देखें तो इसमें तीन व्यक्तियों को अभी तक अवार्ड मिल चुका है, मदर टेरेसा, खान अब्दुल गफ्फार खान और नेल्सन मंडेला थे। लेकिन ये भारत में नेचुरलाइज सिटीजन थी, ये भारत में चौदह साल के बीच में बारह साल से ऊपर रह चुकी थी, तो इनका भी जो ऑप्शन है तो ऑप्शन डी, इसमें भी तीन विदेशी, एक थोड़ा डाउट है और बाकी दो तो कंफर्म है। तो इसमें से अब रहा सवाल कि क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, इसमें सी और डी में से आंसर कौन होगा? तो ये सही है कि जो ऑप्शन सी है, चूंकि इसमें चार दिया हुआ है, हम जानते हैं कम से पांच तो मिला है, तो ऑप्शन सी इज रॉन्ग। तो आंसर क्या हो जाएगा थर्टी टू का? Option C. Now comes question number thirty three. हाल ही में भारत ने महाकाली नदी के एकीकृत विकास के संबंध में निम्नलिखित में से किस देश के साथ संधि किया है? महाकाली नदी, जैसा कि आप जानते हैं, महाकाली नदी जिसको भारत में शारदा नदी के नाम से जानते हैं, उत्तराखंड में इसको काली गंगा के नाम से जानते हैं और नेपाल में इसको महाकाली नदी के नाम से जानते हैं, जो इधर से बहती हुई आती है और ये जाकर के अंत में घाघरा में मिलकर के गंगा में मिल जाती है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, नेपाल के साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट नदी है। यहाँ पे इसमें इसमें यहाँ पर एक डैम बनाने की बात चल रही है। ये डैम पंचलेश्वर पंचेश्वर डैम है, जो बहुत इंपॉर्टेंट डैम है, जिससे उत्तर प्रदेश में जो बाढ़ आने का खतरा काफी हद तक कंट्रोल हो जाएगा। तो ये अभी हाल में ही जो मोदी सरकार है इन्होंने इस पर साइन किया है नेपाल के साथ। तो 33 का ऑप्शन हो जाएगा B, Nepal. Now comes question number 34, the unseen Indira Gandhi. ये पुस्तक इंदिरा गांधी के ऊपर लिखा गया, ये किसने लिखा है? तो विचार करें इस पे। चार ऑप्शन है, शशि थरूर, डॉक्टर केपी माथुर, नटवर सिंह और मनमोहन सिंह। तो ये जो पुस्तक है अनसीन इंदिरा गांधी, ये पुस्तक इंदिरा गांधी के ऊपर एक बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है, जो उनके व्यक्तिगत जो उनका डॉक्टर है, फिजिशियन, उन्होंने लिखा था, जिनका नाम था डॉक्टर केपी माथुर। तो 34 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
Now here comes question number 35। एक रुपये के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? बचपन से हम लोग इस चीज को जानते हैं और इस लगातार चर्चा होती है कि एक रुपया के नोट पर क्या आरबीआई के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है? तो नहीं। इस पर आप देखेंगे, इस पर हस्ताक्षर किसका होता है? ये जो फाइनेंस सेक्रेटरी है, आरबीआई, एक रुपया का नोट आरबीआई को उसका जारी करने का अधिकार नहीं है। तो इसलिए ये जो, अ, आंसर है इसका, इसका आंसर हो जाएगा, अ, 35 का बी, वित्त मंत्रालय के सचिव, secretary of the finance minister. Now comes question number 36। भारतीय स्टेट बैंक द्वारा भारत में पहला तैरता हुआ एटीएम कहां स्थापित किया गया? एटीएम जब से आया है हमारे जीवन में, हम सबके जीवन में बहुत ही सरलता आ गई है। पैसे के संदर्भ में अब बैंक जाके निकालने की आवश्यकता नहीं है। अब उसी कदम पे आगे बढ़ते हुए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने एक फ्लोटिंग बैंक स्टैब्लिश किया है, तैरता हुआ बैंक। एक्चुअली ये जो बैंक है ये कोची में, केरल के कोची में एक जहाज पर स्थापित किया गया है। तो ये भारत के संदर्भ में, अ, भारत के आर्थिक इतिहास में काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहला बैंक है जो कि तैरता हुआ बैंक। क्वेश्चन नंबर 37, महासागर की गहराई मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो ये जो इस पे देखिए question number 37, which instrument is used to measure the depth of the ocean? तो इसमें है option A potometer, option B fathometer, option C carometer और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फैदोमीटर। एक्चुअली ये जो फैदोमीटर है ये सोनार सिस्टम पे काम करती है, वेव्स के थ्रू से, से रेक, अ, डाल करके समुद्र की गहराई का पता लगाती है। और ये जो आपका है पोटोमीटर, इससे ये पता लगा जा, लगाया जाता है कि एक जो कोई भी एक प्लांट होता है वो कितना वाटर इंटेक करता है। तो वाटर कंजम्पशन के लिए है पोटोमीटर प्लांट के द्वारा, और फैदोमीटर है जो ओशन की गहराई को नापता है। और जो कैरोमीटर है ये कैलोरी की जांच करता है कि कितना कैलोरी आदमी या कोई भी है वो कितना इंटेक करता है। तो कैरोमीटर हो गया कैलोरी से संबंधित है, पोटोमीटर है वाटर इंटेक से संबंधित है, और फैदोमीटर जो है, फैदोमीटर ये समुद्र की गहराई को नापता है। Now comes question number 38, which scholar did discover the blood group of man? मनुष्य के रक्त समूह की खोज किस विद्वान ने की है? तो ये जानते हैं इसका आंसर है लैंडस्टीनर। तो आंसर हो जाएगा इसका option number B, Landsteiner. Now comes question number 39, Bharat के राष्ट्रपति के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है?
पहला क्वेश्चन है, प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति एम हिदायतुल्ला। पहला ही क्वेश्चन देख लीजिए। बाकी बाकी जो तीन ऑप्शन है, प्रथम सिख राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह, बिल्कुल सही बात है। प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल जी, बिल्कुल सही बात है। और सबसे युवा राष्ट्रपति नीलम संजीवा रेड्डी, ये भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन ए ये गलत। एक्चुअली भारत के जो प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे वो थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। और ये जो एम हिदायतुल्लाह हैं, जिनकी अपनी ऑटोबायोग्राफी है माय ओन बॉसवेल, ये सुप्रीम कोर्ट के ग्यारहवें मुख्य न्यायाधीश थे, जो 1969 में जाकर के भारत में एक्टिंग प्रेसिडेंट के रूप में काम किए थे जब इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये थे, राष्ट्रपति थे, लेकिन ये परमानेंट नहीं थे बल्कि एक्टिंग थे, तो इसलिए ऑप्शन ए। पहले मुख्य मुस्लिम राष्ट्रपति कौन हो जाएंगे हमारे? तो doctor Zakir Hussain. Now comes question number 40। Bharat का सर्वोच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा स्थापित किया गया है? ये इतिहास का प्रश्न है, इसको समझें। इसमें अगर ये क्वेश्चन होता कि कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा स्थापित किया गया था, तो जैसा कि आपको पता है जब भारत में अंग्रेज आए थे तो उन्होंने एक रेगुलेटिंग एक्ट बनाया था 1773 में, तो उसी के बेसिस से एक सर्वोच्च, एक सुप्रीम कोर्ट की प्रोविजन की गई थी। लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट क्या था, तो वो कलकत्ता का सुप्रीम कोर्ट था। और यहाँ जो क्वेश्चन है वो है भारत का सर्वोच्च न्यायालय, मतलब वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय है। तो आपको सबको पता होगा कि भारत का जो वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय है ये 1935 के भारत सरकार अधिनियम के द्वारा स्थापित किया गया था, जो आजादी के पहले ये था फेडरल कोर्ट के रूप में, संघीय न्यायालय के रूप में, लेकिन आजादी के बाद यही बन गया भारत का सर्वोच्च न्यायालय। अब चूंकि ऑप्शन में भारत सरकार अधिनियम 1935 नहीं है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, तो आंसर हो जाएगा इसका डी। अगला क्वेश्चन है 41 नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन संघ के कार्यपालिका में शामिल नहीं है? जैसे कि हम सब जानते हैं कि जो शक्तियों के पृथक्करण का सिद्धांत है मॉन्टेस्क्यू का, concept of separation of powers, जिसमें भारत भी इसको लागू किया गया है, और इसके आधार पर भारत में जो शक्तियां हैं कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका, इस तरह में बटी हुई है। तो कार्यपालिका जो है ये संसद का हिस्सा होती है, लेकिन इसमें मुख्य न्यायाधीश शामिल नहीं होता है। तो कार्यका-, कार्यपालिका में राष्ट्रपति भी हैं, उपराष्ट्रपति भी हैं और मंत्रिपरिषद भी है, लेकिन मुख्य न्यायाधीश वो न्यायपालिका के हिस्सा है, जुडिशरी के पार्ट है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 41 का सी।
Now comes question number 42, महाभियोग। राष्ट्रपति पर महाभियोग के लिए किस प्रकार के बहुमत की आवश्यकता होती है? तो जैसा कि आप जानते हैं बहुमत चार प्रकार की होती हैं, simple majority, absolute majority, special majority और इफेक्टिव मेजॉरिटी। तो जब राष्ट्रपति के महाभियोग की बात होती है, चूँकि महाभियोग बहुत ही कड़ा कदम है, इसमें आप किसी भी राष्ट्रपति को उनके कार्यकाल में पद से हटाने की प्रक्रिया होती है, तो इसके लिए सबसे विशेष प्रकार के बहुमत की आवश्यकता होती है जो सदन के दो तिहाई सदस्यों की संख्या के आधार पर ही किया जा सकता है। अगर उससे कम होगा तो ये महाभियोग का प्रस्ताव पारित नहीं हो। Now comes question number 43, India wins freedom, इस पुस्तक के लेखक कौन थे? तो जैसे कि हम जानते हैं इंडिया विन द फ्रीडम, इसके लेखक हैं मौलाना अबुल कलाम आजाद। मौलाना अबुल कलाम आजाद ये भारत, स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री भी थे और ये कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष भी रह चुके हैं। 1940 से लेकर 1945 तक ये कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर थे, जबकि द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था। तो इसका 43 का आंसर हो जाएगा मौलाना अबुल कलाम आजाद। ये बहुत ही विशिष्ट प्रतिभा के थे, इन्होंने जो खिलाफत मूवमेंट था उसको भी स्टार्ट किया था, बहुत गांधी नेता थे। तो इसका आंसर हो जाएगा 43 का सी। 44 नंबर क्वेश्चन, हल्दी घाटी का युद्ध जो 1576 में लड़ा गया था, इन 1576, ये किन शासकों के मध्य लड़ा गया? तो ये जो हल्दी घाटी का युद्ध है ये राजपूती आन बान शान का प्रतीक है। इसमें ये जो लड़ाई हुई थी वो लड़ाई हुई थी अकबर और राणा प्रताप के रूप में। राणा प्रताप जो 1572 में मेवाड़ के शासक बने थे और 1597 तक वहां के शासक थे, वो अंत अंत तक जो है अकबर की अधीनता को स्वीकार नहीं करते हैं। हालांकि 1576 में युद्ध हुआ, वो युद्ध बहुत भयानक हुआ। एक तरफ अकबर का सेनापति मान सिंह था और एक तरफ राणा प्रताप थे, लेकिन फिर भी ये अंत, इसमें मुगलों की सेना ने राणा प्रताप की सेना को हरा दिया, लेकिन फिर भी राणा प्रताप ने हार नहीं मानी और मुगलों की सेना राणा प्रताप को पकड़ने में सफल नहीं हो सके। तो ये राजपूती आन बान शान का प्रतीक है। ये लड़ाई हुई थी अकबर और राणा प्रताप के बीच में 1576 में। Now comes question number 45, अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का नाम क्या था? What is the name of the fort built in Kolkata by British? जैसा कि आप जानते हैं कि अंग्रेज जब भारत में आए तो उन्होंने अपने जहां जहां पर भी वो व्यापारिक स्थल होता था वहां पे दुर्ग बनाते थे, एक फोर्ट बनाते थे, जिसमें ये जो फोर्ट आप देख रहे हैं ये फोर्ट विलियम है जो कलकत्ता में बनवाया गया था। तो कलकत्ता में फोर्ट आंसर हो जाएगा इसका बी, फोर्ट विलियम।
ये जो फोर्ट है, ये फोर्ट आपका फोर्ट सेंट डेविड है, ये आपका मद्रास के साउथ में लगभग सौ किलोमीटर दूर कुडलूर नामक जगह पर है। तो ये आंसर नहीं होगा, आंसर होगा इसका फोर्ट विलियम। और ये जो फोर्ट है फोर्ट विक्टोरिया, ये भारत में नहीं है बल्कि ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा में। तो ये आंसर तो कतई नहीं होगा, तो आंसर क्या होगा? फोर्ट विलियम। एक और फोर्ट है जो अंग्रेजों ने बनवाया था, वो है फोर्ट सेंट जॉर्ज। ये भी काफी महत्वपूर्ण फोर्ट था जो अंग्रेजों ने कहां पे बनवाया था? मद्रास में बनवाया था। चले आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 46, बीजिंग घोषणा। तो बीजिंग घोषणा जो है ये यूएन से जुड़ा हुआ है और ये 1995 में जाकर के ये जब वर्ल्ड समिट हुआ था महिलाओं को लेकर के, चौथा समिट था 1995 में, तो ये 1995 में ये पारित हुआ था। और इसका संबंध किससे है? महिलाओं से है। इसमें महिलाओं को सामान्य जो मानव अधिकार होते हैं वो देने के और महिलाओं के डिग्निटी का, उनके राइट्स का, वो सारी चीजों से जुड़े हुए बहुत ही महत्वपूर्ण दस्तावेज है बीजिंग डिक्लेरेशन जो 1995 में किया गया था, फोर्थ समिट ऑन यूएन के, वुमेन्स के ऊपर पे, महिलाओं के ऊपर। Now comes question number 47, निम्नलिखित में कौन सा कोशिका अंग मुख्य रूप से पाचक एंजाइम के रक्षक के तरह कार्य करता है? तो इसका आंसर है लाइसोसोम। तो ये जो क्वेश्चन है इसमें जो कोशिका अंग जो पाचक एंजाइमों के रक्षक की तरह कार्य करता है, तो आंसर हो जाएगा ए फोर्टी सेवन का लाइसोसोम। 48 नंबर क्वेश्चन, किसे इंजीनियरिंग का, आनुवांशिक इंजीनियरिंग का जनक कहा जाता है? फादर ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग। तो ये आंसर हो जाएगा आपका Paul Berg, option B. 49 number question, निम्नलिखित में से कौन सा एक मूल तत्व पत्ते के हरे वर्णक में स्थित रहता है? 49 नंबर क्वेश्चन, तो उसका आंसर हो जाएगा आपका मैग्नीशियम, जो उसके क्या कहते हैं ग्रीन पिगमेंट्स में रहता है हमें लीफ के पत्ते के। और क्वेश्चन नंबर 50, कोशिका में केंद्रक के अलावा किस कोशिका अंग में डीएनए होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया, इसमें भी आपका डीएनए पाया जाता है। तो थैंक यू गाइस, होप आप लोगों का टेस्ट अच्छा रहा होगा। फिर मुलाकात होगी आपसे पांचवें टेस्ट में होली के अगले सप्ताह में। तब तक तैयारी करें, होली भी खेलें। सबको शुभ होली, धन्यवाद।